इस वक्त मैं सरजमीन बानिहाल पर मौजूद हूँ। मैं आपको बता दूं कि लोगों के बीच में जो कन्फ्यूजन थी कि क्या बानिहाल असेंबली हलके में अलायंस होगा या नहीं। कुछ दिन पहले आपने जब सोशल मीडिया पर एक वीडियो सर्कुलेट होते हुए देखी कि नेशनल कॉन्फ्रेंस के वर्कर से कहते हैं कि अगर अलायंस को वोट चाहिए तो वोट जो है उन्हें टनल के उस पार से लाने पड़ेंगे। बहरहाल मेरे साथ सज्जाद शाहीन साहब मौजूद हैं, उनके साथ डॉक्टर शमशाद शाह जी भी मौजूद हैं। मैं आपको बता दूं कि सज्जाद शाहीन साहब को एक बार फिर से पार्टी की क़यादत ने जो है वो मौका दिया। सज्जाद साहब, बहुत बहुत मुबारकबाद आपको सबसे पहले क़यादत के लिए।
बहुत शुक्रिया।
सर, क्या कुछ कहना चाहेंगे, क्योंकि लगातार यहाँ पर जो है कन्फ्यूजन एक क्रिएट हुई थी लोगों के बीच में कि यहाँ पर जो है वो अलायंस में जो है आपको वोट डालना पड़ेगा नेशनल कॉन्फ्रेंस के वर्कर को, लेकिन उसके बाद एक वीडियो सर्कुलेट हुई, उन्होंने कहा हम बिल्कुल भी जो है अलायंस में वोट कांग्रेस को नहीं करेंगे। आप क्या कुछ कहना चाहेंगे?
देखें, कन्फ्यूजन तो कोई नहीं था। एक एक ये पॉलिटिकल पार्टीज़ का अपना एक सिस्टम होता है, एक तरीक़ेकार होता है जिसमें कई फेजेस से ये इलेक्शन का जो मैंडेट है उसका फ़ैसला होता है। तो बहरहाल जब ये फ़ैसला हुआ कि अलायंस में इलेक्शन होगा तो उसमें दो पार्टीज़ की जो जो फिर गुफ्त शनीद में इन सीट शेयरिंग के हवाले से हुई, उसमें थोड़ा सा वक्त लगा। दरअसल दोनों पार्टीज़ चाहती थी कि उनको मैक्सिमम शेयर मिले और और कहीं कहीं ऐसा ऐसी भी डिमांड थी कि कुछ ऐसी सीट्स जो नेशनल कॉन्फ्रेंस की बड़ी अहम और मजबूत सीटें थी उनको लेने की कोशिश की जा रही थी। तो बहरहाल उस पर थोड़ा सा वक्त लगा एक ये फाइनल एक कंक्लूजन पे पहुंचने पे, और अल्टीमेटली वो आज दोपहर के बाद वो हो गया।
लेकिन सज्जाद साहब, लोकसभा इंतखाबात ख़त्म होने के बाद ही आपने इल्ज़ाम लगाना कांग्रेस पर शुरू कर दिया था कि यहाँ पर जब लोकसभा इंतखाबात थे यहाँ पर कांग्रेस अगर मजबूत होती तो उमर अब्दुल्ला को यहाँ पर बुलाने की ज़रूरत नहीं पड़ती।
नहीं, वो हकीकत है, उसमें दो राय तो है नहीं। नेशनल कॉन्फ्रेंस यहाँ बहुत मजबूत है। यहाँ पे हमारे पास आप देख लीजिए, सूबा जम्मू में वाहिद ज़िला रामबन एक ऐसा ज़िला है जहाँ पे नेशनल कॉन्फ्रेंस की अपनी डीडीसी काउंसिल है और अपनी अपनी फुल मेजॉरिटी पे है। और नेशनल कॉन्फ्रेंस यहाँ मजबूत है, इसमें दो राय नहीं है। हाँ, ये हकीकत है कि जब पार्लियामेंट का इलेक्शन हुआ, हम हमने हमारी पार्टी की क़यादत उमर अब्दुल्ला साहब यहाँ आए और लोगों को वोट डालने के लिए एक बड़े महाज के लिए जो बीजेपी को दूर रखने के लिए हम कर रहे थे, उस महाज पे काम कर रहे थे। और फारूक अब्दुल्ला साहब ने जो इंडिया अलायंस है वो वो इंस्ट्रूमेंटल थे इस इंडिया अलायंसमेंट को बनाए रखने, इस इंडिया अलायंस को बनाए रखने में। तो उसके पार्टी क़यादत का जो हुक्म हुआ और काज जो बड़ा था, एक नेशनल काज था, इस मुल्क के सेकुलरिज्म को बचाने का काज था, इस मुल्क के माइनॉरिटीज़ की सेफ्टी और सिक्योरिटी की बात थी। तो उसके लिए हम सब लोग इकट्ठे हुए।
लेकिन सज्जाद साहब, फार्मर सदर कांग्रेस के आप पर यह भी इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि अभी असेंबली इंतखाबात की तारीखों का ऐलान ही हुआ है, यहाँ पर जो है इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल किए जा रहे हैं जिससे जो है उन्हें ये यकीन हो गया कि उन्होंने जो हार तस्लीम कर दी है।
हमने गलत इल्ज़ाम तो नहीं लगाया, ये हमारे जितने भी वर्कर हैं अब उनकी ये बात थी, उनका ये कंसर्न था कि बारह साल दौर में कोई ऐसा कोई काम नहीं हुआ जिसको वो सर उठा के कह सके कि हमने किया, छाती ठोक के कह सके हमने किया। बारह साल दौर में करप्शन देखी गई, नेपोटिज्म देखा गया, लूट खसूट देखी गई और अवामुन्नास के जो मामला थे उनको किसी ने एड्रेस नहीं किया। तो लोग नाला हो चुके थे, न सिर्फ पार्टी के हमारे कारकुनान बल्कि यहाँ के अवाम भी नाला हो चुके हैं और एक्सेप्टेबिलिटी रेट जो है हमारे नुमाइंदे का बहुत कम हो गया है। इसलिए हमारे वर्करों को ये खदशा था कि अगर हमने ऐसे उम्मीदवार को यहाँ से जिता के भेजा तो फिर तो करप्शन और बढ़ जाएगी और लोगों के साथ इंसाफ नहीं होगा। बस यही खदशात थे और हमारा उनके साथ कोई पर्सनल ग्रज नहीं है और ना ही हमने कोई गलत इल्ज़ाम लगाया।
चलिए, शमशाद शाह जी हमारे साथ बातचीत करने के लिए मौजूद हैं। विकार रसूल वानी को जब सदर के अहदे से हटाया गया, उनने बानिहाल से ललकार दी, कहा पचास हज़ार की ज़्यादा के लीड से जो है यहाँ से जीत हासिल करूँगा।
देखिए, ये जो पचास हज़ार का आंकड़ा है ये पार्लियामेंट इलेक्शन में उन्होंने लिया है और ये उनका अकेले का आंकड़ा नहीं था, बल्कि इसमें नेशनल कॉन्फ्रेंस जो है अस्सी percent vote national conference का था जो बानिहाल हल्के से पार्लियामेंट इलेक्शन में वहाँ पे लिया गया।
Thank you very much, thank you very much,
और लगातार जी तोड़ मेहनत नेशनल कॉन्फ्रेंस के वर्करान ने और लीडरों ने यहाँ पे जो है अपनी आला क़यादत के Direction पे जो है चौधरी लाल सिंह जी को जो है पार्लियामेंट इलेक्शन में दिया।
thank you, thank you, शुक्रिया, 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 thank you sir, thank you.
इसी जो उन्होंने ये बात कही और इसी को लेके जो है नेशनल कॉन्फ्रेंस के जितना भी कैडर था पूरे गुल बानिहाल के अंदर, उनके दिल को ठेस पहुंची, क्योंकि उन्होंने बहुत मेहनत की थी इस पार्लियामेंट इलेक्शन में और उसके बाद उनको सिला क्या मिला कि उनका शुक्रिया तक अदा नहीं किया गया। और जिसका आज ये नतीजा निकला कि पूरा नेशनल कॉन्फ्रेंस का कैडर गुल बानिहाल का इकट्ठा हुआ और उनका उनकी एक ही आवाज़ थी कि हम इस बार दोबारा से कांग्रेस को सपोर्ट नहीं करेंगे और जिसके लिए हमें भी खासकर सज्जाद शाहीन साहब और मुझे भी उनकी।